अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें कि मन्गल द्सक्राइब कर्वन्हे भूलें मंगल啊 बड़ी एक्शन मोश्यखोष कमदनpless ऑ माश कमदननी कि मौलय आइकन दृष्छ आईऑ एक्शन प्रफ्टें हरी अरे, कहा मर गया जनम जले? मेरी दवा का वक्त हो गया कम बख़त एक प्याली दूद भी गरम करके नहीं दे सकता कब चुटे की चान इससे मेरी? लिमा, दवा खाले सुबय की दवा दिन चड़े खाओ, तो दवा क्या खा कसर करेगी? तू चाहता है कि मैं मर जाओ? अभी सुबय देवता को जगने में काफी समय लगेगा ले, दवा खाले, आरम आ जाएगा सुबय होने में काफी देर है माँ सुबय होने में वक्त लगेगा अभी सुबय होने में देर है जुबान तो देखो कैसी कैची की तरह चलाता है अब मेरा मूग आता करा है मन्हूस जा, जाकर मेरे बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर अच्छा मा, पर तू ये दवा जरूर खा लेना अवर, मैंने जो कहा तर सब याद है बिट्या हाँ बैया, वो दो मुझे भी याद है तो बताव क्या कहा था गर से सीधा स्कूल, स्कूल से सीधा गर रास्ते में कहीं रुखना नहीं, एक दूसरे काच छोड़ना नहीं शाबाश, बहुत बाले बच्चे अब स्कूल को देर ओड़े है चलो बटाव, खाना रखना है? शाबाश ताटा बड़े बैया ताटा जरादे खुसाज बहारो कमास हो है कितना सुहाना तुम्हारे सिमा कुछे नदर आए मुझे को तो देखूं जमाना जरादे खुसाज बहारो कमास हो है कितना सुहाना तुम्हारे सिमा कुछे नदर आए मुझे को तो देखूं जमाना ऩुम्हारे सיפूं तुम्हारे सिमें आए मुम्हारे ओनंग कितने और आए मुम्हारे सिमातर आए कितनि मैं कुल की जगात तेरे लब क्यों न देखूं ये चहरा ये आचल ये सब क्यों न देखूं मैं कुल की जगात तेरे लब क्यों न देखूं ये चहरा ये आम चलूं ये सब क्यों न देखूं, उसे क्यों न देखूं, मैं जिसका दिवाना, मैं जिसका दिवाना। जरा के खुशाश, बहारो कमाशन, है कितना सुभाना। तुम्हारे सिवाक उचे, नजर आए मुझे को, तो देखूं जमाना। तुम्हारे सिवाक उतिका जिसका अबुम्हारे सिवार मुझे क्वाओं कितका आरो ये लागना। जह जितना समयग in जितना सưवारista जितना तुम्हारा मिलाई लगना, मिलाई रखना, फिर दिल को दिल से लगाई रखना मिलाई लगना, मिलाई रखना, फिर दिल को दिल से लगाई रखना, न चल वे कोई शाओ, जालम जमाना, ये जालम जमाना जरा देखो सजनी, बहारों का मौसम है कितना सुहाना तुम्हारे सिवाच नजर आए मुचल को, तो देखो नमाना तुम्हारे सिवाच नजर आए मुझे को, तो देखो नमाना भाई साब, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपकी बेटी सुखी रहेगी भाई साब, आपकी बेटी राज करेगी राज भैन जी लड़की की किसमत अच्छी हो तो सब ठीक है वरना किसमत तो बहुत बड़ी चीज है भाई साब, तो क्या मैं इस रिष्टे को पका समझो मुझे तो रिष्टा मंजूर है, लेकिन फिर भी चाहता हूँ कि एक बार लड़की की मर्जी जान लो तो अच्छा है क्यो नहीं, क्यो नहीं मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा, अच्छा, तो आप एजाज़त दीची नमस्ते जीती रहो, सुखी रहो जरा सुनो बेटी, ये लोग तेरी शादी की बात करने आये थे, मैंने इश्टा मंजूर तो कर लिया है मगर ये साफ कह दिया है, कि पक्का जवाब तभी दूँगा, जब अपनी बेटी की मर्जी मालूम कर लूँगा अच्छा किया डैडी, कि आपने इंसे मेरी मर्जी जाने के बात कर दी, मैं ये शादी में ही करूँगी अरे खाता पीता घराना है, इस जबदाया लोग है, लड़का देखने सुनने न अच्छा है, पड़ा लिखाए, और क्या चाहिए ये बात नहीं है डैडी तो फिर क्या बात है डैडी, राज बहुत अच्छा लड़का है, आप भी उसे पसंद करेंगे, एक तम सीधा साधा है डैडी, हम दोने एक दूसरे से, मैंने राज से शादी करने का फैसला कर लिया है, अगर आपकी इजाज़त हो तो अरी, तेरी खुशी से क्या मुझे कोई बहर है, राज अच्छा लड़का है, तुझे पसंद है, तो मुझे भी पसंद है ओ डैडी मगर एक शर्थ है वो क्या डैडी मैं अपने तजरुबे की आँखों से उसे एक बार देखने चाहता हूँ ओ शुआ डैडी उनका खया लग ना फिर कॉलिज जाना, नौकरी करनी इस सब तुम मुझे अपनी जिम्मेदार्यों में शामिल क्यों नहीं कर लेते मैं तो कहती हूँ, आज चलकर डैडी से बात कर लो आज ही? कुछ सोचने का मौका तो दो तुम यूँही सोचते रहोगे तो डैडी मेरी शादी कहीं और पकी कर देंगे और तुम उनके गहने से शादी कर लोगी तुम भी बड़े चलक हो अच्या? तुम जानते हो, कि मैं तुम्हारे बेना किसी से शादी नहीं कर सकती यही तो गालबड है क्या? कुछ नहीं, तुम जानती हो कि तुम्हारे बिना मेरी किस से शादी नहीं हो सकती डॉक्टर ने दवा बदल कर दिये मा नहीं बेटा, अब दवा इसे कुछ नहीं होगा, बैच्चा बेटा मा, तुने मुझे बेटा कहा हाँ बेटा, मैंने तुझे अपनी कोक से तुने ही जन्मा धानी हूँ, लेकिन तुने मेरी सेवा सगे बेटी से भी बढ़कर की है नहीं मा, ऐसा मत कहें मा तुमा ही होती है, तु फिकर मत कर, मैं तेरा इलाज बड़े से बड़े दौक्टर से कराऊँगा ले, अभी तु दवा खाले नहीं, मुझे मेरी फिकर नहीं है बेटा फिकर है तो तेरे इन दोनों छोटे भाईयों की तु मुझे वचन दे, आज से तु ही इनकी मा, तु ही इनका बाप है, बोल दे लो मा, तेरा साया सर पे रही बस, सब ठीक हो जाएगा ये मेरी अपनी है मा, मेरा खून है, मैं इनके खुश्यों के लिए सब कुछ करूँगा तु मेरी भाईयों के बारे में चिंता मत कर, बस तु ठीक हो जा मा, ठीक हो जा अ बेटा, बेटा, हाँ मा बेटा, मा सावित्री मुझे और बहुत से काम है मैं फिर मिलूंगा राज से हो सकता है वो भूल गया हो डैडी थोड़ी दिर और लेकिन बेटी वो तो इसी शहर में है न फिर किसी दिर बोला लेना अम मैं चलता हूँ बहुत दिर होगे अच्छा डैडी अच्छा पता नहीं क्यों नहीं है राज साथ्री मुझे देखकर चौक यूँ गए और ये सब क्या है खाना बराने की तयारी कर रहा हूँ इसलिए तो मैं खुझ चलकर आई हूँ कि तुम घर चलकर डैडी से शादी की तारिक पकी कर लो अभी शादी नहीं हो सकती क्या नहीं कैसे हो सकती मैं अभी माँ से बात करते सावित्री माँ अभी इस दुनिया में नहीं है हाँ सावित्री माँ अमें छोड़ कर चली गए अब तो बस माँ को दिया हुआ एक वचन है जब तक वो पूरा नहीं हो जाता, मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता कैसा वचन? कौन सा वचन राज? मेरे उपर मा छोड़े भायों के समयदारी छोड़ गए है जब तक वो अपने पाउँ पर खड़े नहीं हो जाते, तब तक मैं शादी नहीं करूगा राज, जीवन की गाड़ी एक पर यह पर नहीं चलती, मैं तुम्हें बचन देती हूँ कि शादी के बाद अमर और कीरुन को वो प्यार दोगी, कि उन्हें मा की कमिक कभी महसूस नहीं होगी नहीं सावित्री, हर लड़की के शादी के बाद कुछ सपने होते हैं, जो इन हालात में मुझे नहीं लगता कि मैं उन सपनों को पूरा कर पाऊंगा मेरी इतने जिम्मेदारियां हैं, इनके तले मैं तुम्हारे सपनों को चलना नहीं चालता, मुझे माफ कर देना राज, जिन्दगी की किताब में मैंने तुम्हारा नाम लिख दिया है, वो किताब चल सकती है, अगर उसे तुम्हारा नाम नहीं मिठ सकता बेटी, अगर उसने अपने मा को दे हुए वचिंगी खातिर, अपने भवश, अपने मौबबत को खुर्बान करने का फैस्टा कर लिया है, तो पर तुझे भी आखिया कि अपने आने वाले जिन्दगे के लिए खुजी रास्ता चुने अब तु कहे तो राहूल के पिता को हाँ कह दू, उन्हें तेरे ही जवाब का इंदजार है बेटी, नहीं डैडी, मैं किसी और से शादी के बारे में सोच भी नहीं सकती, अब बेटी ये भी कुछ समझदारी है, अब तु ही सोच, एक बाप की हैस्से से मेरा भी कुछ फर् मैं चाहता हूँ तु अपने घर चली जाए, सुक से रहे, और तेरा इस सुक में अपनी आखों से देखो डैडी, बच्वन से अब तक आपने जो मुझे लाट प्यार दिया है, मैं उसका वास्ता देती हूँ, आप मुझे मजबूर ना करें, मैंने राज को दिल से अपना जीवन साथ ही मान लिया है, मैं शादी करूँगी, तो सिरफ राज से, आप, आप मेरी चिंता ना करें, मै पर बोज नहीं बनूगी, डैटी, बोज? अरे पगली, ये कैसी बाते करने लगे हैं तू, और आद माबापर कभी बोज नहीं होती मधु बन प्यार का, अंगिना बाहर का, खुशियों भरा स्वार्ग जैसा घर, स्वार्ग जैसा घर, मधु बन प्यार का, अंगिना बाहर का, खुशियों भरा स्वार्ग जैसा घर, स्वार्ग जैसा घर ये नन्हे मुन्नी मेरे तो तपनी, हूंगे जवाजब ये मेरे अपने जग में करेंगे काम ऐचे ऐचे देखेंगे फिर तो है लोग जितने मधु बन प्यार का, अंगिना बाहर का, खुशियों भरा स्वार्ग जैसा घर, स्वार्ग जैसा घर ला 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 लाख ला लाख दो तो आझा का हुआ हुआ है कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, न लिए. झाल झाल माँ, आज तेरा एक सपना तो पूरा हो गया किरन इंजिनियर बन गया है उसे बहुत अच्छी नाकरी मिल गई उसका सेठ उसे बहुत बड़ी मिलका सर्वे करने के लिए यह से दूर भेज रहा है आज पहली बार किरन उससे बिचल कर दूर जा रहा है आशिर भातिम भाया यह क्या आपके आँखों में आसू अरे नहीं इतम मेरी जीत के आँशू है मैंने मा को बचन दिया था ना आज वो पूरा हो गया है देख तू मेरी एक बाद सुन ले सुनाईये क्या है किरन ठीक से वक्त पर उठ चाय करना वो अलारम वाली घड़ी रख लिया है ना हाँ जी दिन में सिर्थ दो बार चाय पीना ठीक है भई और खाना ठीक से खा लिया करना खा लूंगा और देख गाओं खेले में जा रहा है मौसा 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 मखाड़ाबोगा गरम प स्टेशन जाना प्र जाकर आराम से आरह को बैखना मत करना यहां थे लुकने के बाद उतरना इंदाने के लिए कूली मन करना कंजूसी मत कि यही सब कहने आपको बहूंा तुजे सब कुष बंख ॉयाद होगा है तीन से आपके यही डूनलो म不是 पच्छे अरे बड़े आपको बोलेंगे ताओ मुझे बोलेंगे चाचा मात तरी कीच के लगाउगा हूँ एब चेत्र डब उठाच चल चपडचपड़ कर रहा सारी उखुलानी मुझसे करा देगा लो पराटे खालेना सब बाटे मत आईए किरन बाबु यह आपके ठहरने की जगे और वो जमीन देखने के लिए कल सुबा में आपको मा ले जाओंगा अब मैं आपके लिए गरम प्याली चाहे ले आता हूँ राभुका कैम मैं चाहे नहीं पीता तो के दूद पियेंगे बाबु जी, तीन दिन गाउं का दूद पियोगे तो तबीयत पन जाएगी चार दिन पियोगे तो चालाप पन जाओगे पांच दिन पियोगे तो पहलवान लगोगे अरे चुब, भकवास बंकर बाव जी ये मेरी बेटी ये देवकी किरन बाव को नमस्कार कर ओ नमस्ते जा बाव जी मैं चाय ले ही आता हूँ अरे देवकी जी अगर एक मैना में आपकी भेंस का दूद पी लूँ तो क्या होगा? होगा क्या? आपके घरवाले आपको पेचानेंगी नहीं तब तो मुझे दूद नहीं पीना बस खाना खालूंगा अरे ऐसा खाना खिलाओंगी कि उंगलियों के साथ साथ बर्तन भी चारते रहोगे पेचन का भर्ता, आलू गोबी, भिंदी मसाला, माकी दाल, चावल, सरसों का साग, मकी की रोटी और गाजल का हलवा और रबडी बस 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 और नाम ना ले, मेरे मूँ में पानी आ रहा है क्यों? आपके घर में खाना कोई पकाता है? आपकी मा? मेरी मा नहीं है, मगर जिसकी बुदलत में इतना हट्टा कट्टा दिख रहा हूँ, वो है मेरे बड़े भाईया मैंने भगवान को तो नहीं देखा, मगर मेरे लिए तो वही साक्षात भगवान है और कौन कोन है घर में? मेरा छोटा भाई, अमर भाईया, भाईया, आ गया तु, देखो भाईया, जब से करिन भाईया गए हैं, आप बहुत खुई खुई से रहते हैं जादी वक्त तो आप उन्हें समझा रहे थे, और खुद ना दो वक्त खाना काते हैं, ना वक्त तो सोते हैं मैं जोने सब कुछ लिख दूँगा देख ऐसा ऐसा मत लिख देना उसे वो परिशान होगा क्या हुआ मुझे मिल्कुल तो ठीक हुआ मैं तो बस यह सोच रहा था अबर शहर की जिंदगी और गाउं की जिंदगी में बहुत फर्क होता है वहाँ गया है पताने उसे कितना काम करना पड़ता होगा कहां उसका रहने का इंतिजाम होगा कौन उसे खाने के लिए पूछता होगा यहां तुम्हे था भगवन करे यहां भी वो हो खुश हो बस और खाये ने बाबुझे और खाऊंगा तो चार दिन दे सोता रहे जाऊंगा तुम सब कुछ लाई हो मगर एक चीज भूल गई हो वो क्या? हाजमे की गोली अच्छा? उसकी जरूद यहां नहीं पड़ेगी यहां का पानी इतना अच्छा है कि खाना खाते ही हज़म हो जाता है तुम्हारी बात तो सही है मगर सब शहर वाले अगर गाउं में रहने आजाएं तो तो गाउं भी शहर बन जाएगा बाबुजी आपको गाउं अच्छा लगता है कि शहर? पहले तो शहर ही अच्छा लगता था मगर अब तुम्हें देखने के बाद काउं ही अच्छा लगने लगा है हमारे क्लास में जो नया टीचर आया है वो कितना स्टूपड लगता है हलो आशा हाँ तो मैं टीचर के बारे में बात कर रही थी एक दम स्टूपड क्यों बेड़ो ये माल तुझ जैसे कंगाल के लिए नहीं है मेरा नाम जानता है तू चामान चमन मुण्डी मरोड के ये कली तो सिर्फ इस चमन में खिलेगी और आएंदा अगर मैने तेरी परचाई भी इसके पास देखी तो तेरी मा तेरी मा तुझे जिन्दा नहीं देख पाएगी मुण्डी मरोड के आमा यार तुम तो वाके में सिर्फ हो गए खेर क्या नाम बताय था आपने चमन बहुत अच्छा नाम है बहुत ही अच्छा नाम है और जिसे आबाद रहना चाहिए लेकिन ये पहला चमन होगा जिसे अगर मैने बरबाद नहीं क्या तो एक मरसूम सी कली खेले से पहले ही मुझा जाएगी आच्छा आच्छा तो साथ ना चम्चे भी आएं काथ याया चम्चा जपाँ भी आच्छा भी आएं और भी आएपाद लावी इनका नाम जमन है, ये लोगों की मुंडी मरोड़ते हैं, मरोने के मुंडी, आप नहीं मरोनेंगे मुंडी, आप अरेगे जमन! दिल बेचोगे लेलो जी कीमत क्या तुम बोलो जी दिल बेचोगे आलेलो जी कीमत क्या तुम बोलो जी एक मुसकान और एक नजर अरे बाख फिर तो ये लो जी दिल बेचोगे आलेलो जी कीमत क्या तुम बोलो जी ये दिल है दिल हमारा ना जुक्षिशा बेचारा ले जाओ प्यान रखना तुटे ना कहीं ये दिल है दिल हमारा ना जुक्षिशा बेचारा ले जाओ ध्यान रखना तुटे ना कहीं में ये शिशा बठा के उसमें खत्तों सजा के तुमसे में योंगे ये ही वह मेरी जा वंदर्फुल जल्दी से फिर ये लो जी दिल दे चोगे आले लो जी कीमत क्या तुम बोलो जी हाँ कर दो जाएं आज़ाई मेरी जाएं लियाँ मेरी जाएं जीवन का फूल है यूजी ना फीक दिना देखो सजना ये मेरा दिल नहीं है जीवन का फूल है यूजी ना फीक दिना देखो सजना आ तेरे इस पूल को मैं सीने पे ठाक लूगा दिल से लगा कर यहाँ वास्ट जन्वा वंड़कल, चल्दी से सिरी लोची, वास्ट जन्वा वंड़कल, चल्दी से सिरी लोची, ये दिल बेचोगे, जेलोची आशा, जी डरी कौन है वो, कौन, जिसने चमन से लड़ाई की आज जो कुछ भी हुआ है, उसकी जिम्मदारी इन पर है, ये जो आपके सामने मासूमित का चेहरा बनाए खड़े हुए है मैंने समझा था कि इनको अच्छा खासा सबक मिल चुका है और ये दुबारा कभी ऐसे हरकत नहीं करेंगे मगर जब बात अब तक पहुची गई है, तो सुनिये, जिनसे इन्हों ने मारम पीटी की, उसका नाम अमर है और हमारे कॉलिज को उस पर फक्र है, उसने मुझे कोई बत्तमीजी नहीं की और इन्हों ने उस पर हाथ उठा दिया इन्हों ने मुझे अपनी दिल की रानी कहा, और जानी क्या क्या बत्तमीजी की बाते कहीं बताते हुए भी शरम आ रही है, सारा कॉलिज सुन रहा था अपनी बेटी से पूछे बगार, आपने इस पर विश्वास कर लिया और इसे डाटने के बजाए, आप मुझसे नाराज होगा है तो ये करते फिरते हो तुम अगर मा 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 तुम आएंद आशा से बात करने की कोशिश की, तो जबान खिच लूगा तुमारी मैं ठीक है मामा जी, नहीं करूँगा शे जु फमीन जे介़े मुझे साहिए आखे परš िने शे। शेरमा जी आप शेराप पी रहे हैं, शेराप은 हऊँ। किसी का खूं तो नहीं पी रहा हूँ। क्या बहुत बुरी बात है शेराप। मेरे नजर में तो कोई बुरी बात नहीं है। मैं खुद पिता हूँ, बुंडी मरोड के। मगर हाँ, उनकी नजर में बहुत बुरी बात है। किसकी नजर में? मामा जी की। है, उसको क्या पता कि ये साली शराब क्या चीज है। हाँ, लेकिन देख, वो साब जी को पता नहीं लगना चाहिए कि मैं शराब पीता हूँ। नहीं पता चलेगा, बुंडी मरोड के, निकालो सो रुपया। साओ रुपया? हाँ, साओ रुपया किसके लिए? आप शराब नहीं पीते। हाँ, मैं शराब नहीं पीता। ये ले, लेकिन ये बता, तुम्हारे हमारे प्लैन का क्या हुआ। हाँ, शर्मा जी, चमन के हाथों में निराशा की लकिर हैच नहीं। हैच नहीं। लेकिन सुनाया, आजकल उसका किसी दूसरे के साथ लफड़ा चल रहे है। लफड़ा तो किसी के साथ भी चले, आखिर में उसका होने वाला पती मेज हूँ, और लाखो की चायतात का, अकेला। इदर मूड, इदर मूड, अकेला नहीं, हम दोनो। हम दोनो? हाँ, हम दोनो। राका का ए लाका। बस केरन भाबो, अंदर मत जाना, वरना वो भूकी शेर की तरह तूट पड़ेगा। शेर कभी कुत्तों को चोकीदारी नहीं सोबता। ये जमीन हमारी है, हाथ उठाने से पहले ये सोच लो, कहीं तुमारे हाठ तूटना चाहें। कोपो साहें। हाँ अपकल करते हाँ भाबो ना मैं हमरा राका और हम कहीं भी डाल देते हैं डाका बबुआ यह हमरा इलाका फुड़ा चला अपने इलाके में तो कुट्टा भी शेर होता है कुट्टे हमका कुट्टा कहा अब कुट्टा कहा दिया है तो काट के तो दिखाएंगे अभी चटॲेक ऱखे बसे स्टो के घु़े ङृवा घुजा तो मैं इलाका वी शेर स existe प्यामे उड़ेंगे लाने यो प्वा है इलाका रहाएंगे एलाका इला वी शेर सब्संदके मुझण तो must कहा था झाल उड़े नहीं तो झालाखर ponieważ कि आए अपरोट से कमलता है! इंस्पेटर साथ, यह यह वो बदमाश, ले चले उसे पुद्दे, हमरा जेल से आने से पहले मर मत जाना हमरा नाम है राका, तेरी कार जरूर डालेगा डाका चला, कौन सा जेल है यह टाइम तुम्हारे रेडी मान तो जाएंगे न यह मुश्नीच, अमीरी गरीबी मेरा मतलब था वो तुम क्या कहना चाहते हो, मैं सब जानती हूँ अमर अमीर हो या गरीब दुनिया का कोई बाप ऐसा नहीं होगा जिसको अपनी बेटी के खुशियों से जादा कोई चीज़ प्यारी हो और फिर मेरे पिताजी, मेरे पिताजी तो मुझसे इतना प्यार करते हैं कि बड़े से बड़ा शब भी छुटा लगेगा उनको मेरी खुशियों से जादा कोई चीज़ प्यारी नहीं अमर देख रामू, मैं रोज तुझे एक बोतल देता हूँ पर तू भी तो कभी मुझे कुछ दे न जानता हूँ यार तू मुझे रोज एक बोतल देता है पर मैं क्या तुझे दे सकता हूँ हाई हाई यार अपनी बेटी का हाथ पिर देख ये जिन्दगी भर एक, दो, दस, बीस बोतल तो क्या ये सारा दारू खाना तेरे नाम कर दूगा सारी जिन्दगी दारू पीता रहूँगा तू सच कह रहा है अरे सच मैं जिन्दगी पर पीता रहूँगा तेरी बेटी की कसम रामू तेरी बेटी की कसम दे दूँगा देंगा मैं अपनी बीडी का हाथ तेरे हाथ में धेरूँगा एकने एक दिन दोद के जादी करनी है ना पर तु मंगवा ना, मंगवा अरे लो अभी आई, ए शराब लाओ एक, दो, तीन श्यम्भू इजो चलो भाई, आज इसको बेटी की शादी की चिंता से मुक्त कर देते हैं, चलो रमका का उठो, रमका का उठो तु में पानी क्यों डाला? अरे मैंने तो सिरप पानी डाला है, वो चारुती रिज़त पे हाथ डालने जा रहे हैं कौन? संभू और उसके साथी चंभू? हाँ चंभू? हाँ हे भगवान, कब आई के बाबू को अकल? आधी आधी रात तक तारुग्यटी पे बैठे रहते हैं लो, आ गई तुम लोग? हाँ, हम लोग कौन हा तुम? तुम्हारे बाप का दामाद और तुम्हारा एक रात का पती हाँ मुझे बचाने भापजी वाँ, मेरी जान वाँ इसे तो तुने अपने पीछे चुपा लिया अब खुद किसके पीछे चुपेगा? काय को भेजा गुमत है यार तु उसको देख ले मैं इसे देख लेता हूँ तुम चार हो और तुम चारों की कबर एक ही होगी वो भी कबरस्तान से दूर यहां इसी जगह क्योंकि कबरस्तान में सिर्फ शरीफ लोग दफन होते हैं अहा हाip माल क्योंकी कर लेख वो लेख भुम तुम you माल झाल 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 देवकी बेटी लबुकाका ये रही आपकी देवकी बेट देवकी मुझे ख्षमा करते बेटी बस एक बार और ख्षमा करते नजानी नाकूपर कैसी पट्टी बन गई मैं तो पागल हो किरन बाबु मैं आपके इस हैसान का बदला सारी जिंदगी नहीं चुका सकता ये सब इस मनुष शराब की वज़े से उबा है मैं अपनी बेटी की सौगन कहा के कहता हूँ कि आज के बाज इस गंदी चीज को कभी आतने लगाऊंगा सच बापु हाँ बेटी हाँ बेटी मैं तेरी सौगन खाके कहता हूँ कभी मैं इसे हाथ ने लगाऊंगा कभी इसे हाथ ने लगाऊंगा चल घर चल आजा आजा आज़े आमार ये पढ़ाय लिखा ये छोड़े जल्दी सजागे एकटेलिग्राम देख्या किसको? किसको क्या करने कोशने काम इमिडेटली पर क्यो भया? चोड़े मुह मिठा कर चल जल्दी बाब भाग गया भया वो पैसे नहीं मेरे पास अब पैसे नहीं है यह ले पजा समय चल भाग भाग क्या सोच रही है देवकी कल रात अगराब आपने मेरी इज़त नहीं बचाई होती तो मैं कहीं की नहीं रहती देवकी ये बातें बहुत पुरानी हो चुकी है कोई नहीं बात करो नहीं बात? हाँ जिसे सुनकर हवा में सुगंदी सुगंद फिल जाए ये पेड़ पते झूमने लगें ये फूल खिलने लगें ऐसी बातें तो कोई जादू करनी थोड़ी नहीं हो तुमने तो वो जादू किया है कि मैं जिन्दगी भर के लिए तुमसे दूर नहीं रह सकता मतलब प्यार का चाहतू देवकी अरे जीवाना हूँ मैं तेरे प्यार में ये तो मैं कह दू हजार में कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं दीवानी उले तेरे प्यार में मैं भी एक दू हजार में जानी तेरे प्यार में मैं भी एक दू हजार में कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं कहीं ऐसा शवाब नहीं हो जाने तेरा जवाब नहीं अच्छा भला था आने के बाद मैं खो गया तुझे पाने के बाद तेरे दिवा जाओं कहाँ तुही बता ते जाने जहाँ जीवाने उने तेरे प्यार में ले भी ये कह दू हाजार में अरे दिवाना हूँ मैं तेरे प्यार में ये तो मैं कहतू हाजार में ओ कहीं ऐसा शवाब नहीं हो जानी तेरा जवाब नहीं ओ तेहीं ऐसा शवाब नहीं ओ जानी तेरा जवाब नहीं ट्रहे दिवाब नहीं एला में तेरे जानी तेरे झाज़ नहीं ओ। नहीं आवाब ने जानी तेरे शवाब नहीं बोतल को रखते वाहों से मिल, गर्मा गर्म मेरी आहों से मिल बोतल को रखते वाहों से मिल, गर्मा गर्म मेरी आहों से मिल बोतल से मिले देखे जाओ, एक नच दे शोरी का शमा अर दीवा ना हूं मैं तेरे प्यार में, ये तो मैं कह दू हजार में जीवानी उने तेरे दार में ले भी एक है दो हजार में ओ कहीं ऐसा शवाब नहीं ओ जानी तेरा जवाब नहीं ओ कहीं ऐसा शवाब नहीं ओ जानी तेरा जवाब नहीं कि उला यहूले हुआ है। इसा थोड़ी ना करते हैं, दो चार दिनों की बात है, मैं यू गया और यू आया, और अगर तुम नहीं आये तो क्या तुम्हें अपने प्यार पे विश्वास नहीं? प्यार पे तो है, लेकिन जमाने पर विश्वास नहीं है किरन हम जमाने से नहीं, जमाना हमसे है जानो, तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी और मेरी ही रहोगी जानकिदास जी अब मुझे कोई बात नहीं सुननी है आपकी बेटी हमारी हो गई इसके आगे कुछ मत बोली आप बोलने बुलाने के लिए रही क्या गया है आपने तो मेरे सर का बोज हलका कर दिया देखिए बेटी को कभी बोज नहीं कहा जाता वो तो लक्ष्मी होती है लक्ष्मी और अब तो हमारे घर की ग्रह लक्ष्मी है सिर्फ ग्रह लक्ष्मी नहीं भाईया हमारी भावी कही है भावी और अब भावी को जल्दी से घर ले आईए अरे दूले राजा के तो घर आने दे भाईया भाईया अर्यादे गले लाग क्यों साच होते ए किरन चल पाऊ चुछ विया जी ते रहो बेटा अच्छा जी अब मैं चलता हूँ अच्छा जी चली मैं छोड़के आता कैसे है तू मैं तो बढ़ेंगे निये बताओ कि मेरे लिए गाहों से कहा लेक्या आया हूँ मैं तेरे लिए बहुत बड़ी खुशकबरी लाया हूँ और जो खुशकब्री नीया चाता हूँ तेहरा, ठीरो, ठीरो पहले मैं अपनी खुशकबरी सुनाऊंगा छोटे, पहले मैं सुनाओंगा मैं छोटा हूँ इसले, पहले मैं सुनाओंगा पहले मैं सुनाओंगा मैं सुनाओंगा मैं सुनाओंगा ये क्या हो रहा है? ख़बर मैं सुनाओंगा ठीक हो ही या मैं बढ़ाओं तू बले अच्छे मौके पर आया यह सजन जो भी गाया है ना, इनका नाम है जानकिदास है। इनकी बेटी के साथ तिरा रिष्टा पक्का कर दिया है। तुम चुप क्यों करन भाईया, क्या हो अरे, इनकी बेटी का नाम है यशोधा, साकषात लक्षमी है लक्षमी, लगता है क्रन भाईया नराज हो गया, यहां, नराज नहीं हो भाईया, लेकिन इतनी जल्दी क्या है, अरे जल्दी मुझे है ना भाई, बड़सो हो गए इस घ इस रिश्टे को मा ने तै किया था और मैंने जानकिदासी को बचन दे दिया है इस घर में मा की बात को कोई नहीं डाल सकता अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुद देखेगा गयो बातों सुने यह और कुछ नहीं सुना चाहता और अगर तुन नहीं आये तो क्या तुम है अपने प्यार पर विश्वास नहीं प्यार पे तो है लेकिन जमाने पर विश्वास नहीं है किरन हम जमाने से नहीं जमाना हमसे है जानू अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुद देखेगा अगर तुने इस शादी से आना कानी कानी कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुद देखेगा अगर तुने इस शादी से आना कानी का नहीं कुशिश की, तो मेरा बराप वो मुँ देखेगा भाईया मुझे माफ कर दो भाईया मैंने आपका दिल दुखाया है मैं शादी का निकले तयार हूँ सच हाँ भाईया मुझे मालूम था तुम मा की बात कभी नहीं टालेगा में के बात कि मालूम है अजादी नहीं कंचा नहीं है ठाहा हूँ हूँ है झाल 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 सदा खुश रहे बड़े हमने कहा था ना नाम है हमरा राका अब हमारे हैं डाले डाका बड़े हमारे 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 ह जोड़े कमीने, आग तु जिन्दा बचके नहीं जा सकता, तेरे रिम पूरे हो गया है, दाके मत खल मत दे, बेगम, अरे बुद्धे, डाका चल गा है, अरे बुद्धे, हमको डाका करने ने, तु मरे गा है, करने बुद्धे, अरे बच्छा, गाउ के सारे लोग इधरी आरे, इसकी महिया का, मजा तो अधूरे ने गया, पापू, तो कुझे कि दे जा सकते, ने बच बच दे, ने बच दे, ने बच सकते, अरे रामु काका का राका ने खून कर दिया ज्योकी का कुछ पता रही कहां गई कहां गई हो कि अरे राका तुम आओ अरे वाससर का इंगलीज घर बना है अरे आओ राका बैठो जंगल का शेरा शेहर में कैसे अच्छी सराब पिये और अच्छा खाना खाए बहुत दिन हो गया हमने सोजा हम भी साहर में रहके सेद बना लें अच्छा तो लो खाओ अरे खाने से पहले कुछ पीने का दस्तूर है तो लो प्यो अब बताओ क्या करके आया हो एक बुड़ा साला अपनी मौद मारा गया कौन था और रामो तुमरे सेट की जमीन का चौकिदार लेकिन जमीन पे तो अपना ही कबजा है ना अरग किस का हिम्मत है जो शेर का मुझे मास का टुकड़ा ले जाए हमने आदमी रोज गाउवालों को हमरा नाम याद दिलाते रहते हैं देद दना दन लेकिन तुम्हें या बड़े ध्यान से रहना होगा मरम खाली नहीं बैठ सकता हमरे मतलब का कोई काम बताओ काम भी बताएंगे तुम्हारे जैसे लोगों के लिए हमारे पास बहुत काम है ये लीजे चाय ये शुदा मैं तुम से कुछ कहना चाहता हूँ मैं शादी से पहले शादी से पहले आप सोचते होंगे मैं इस घर को संभाल सकूंगी की नहीं लेकिन आप नहीं जानते इस घर की खुशियों के लिए मैं अपनी हर खुशी कुर्बान कर सकती हूँ यहां तक कि मैं अपनी जान भी दे सकती हूँ ऐसा मत को यहिशुदा तुम ही तो इस घर की शान हो तुम तो साक्षात लक्षमी हो ऐसा भी होता है यह तो सरा सरा अन्याय है क्या हो बोले चाचा मैं तीन दिन की छुटी लेकर गाउं गया था वहां मेरा बेटा मर गया उसकी वज़ा से मैं दस दिन लेट हो गया तो शर्मा जी ने मुझे धक्के मार कर आफिस से बाह दिकाल दिया और कहा कि कहीं और जाकर नौकरी ढूंडो शर्मा जी की इतनी हिमत शर्मा जी अपना भला चाहते हो तो भोले चैजा से माफी मंग लो नहीं तो तुम क्या कर लोगे बेटे आप देखना चाहते हैं तो देख लो शर्मा जी शर्मा जी शर्मा जी शर्मा जी और आप क्या वात है किरेट? सेट जी, मिल के मालिक आप है या वो शर्मा जी? क्या मतलब? मिल मजदूर को नौकरी से निकालने वाले वो कॉन होते हैं? आखिर हुआ क्या है? शर्मा जी ने भोले चचापर हाथ उठाया और उन्हें नौकरी से भी निकाल दिया आप लोग क्या चाहते हैं? मैं शर्मा जी को नौकरी से निकाल दूँ? नहीं सेट जी, बस एक बर वो सब के सामने भोले चचापर से माफी मंगने शर्मा जी, आप क्या चाहते हैं? माफी मंगना या? I am sorry भोले नाज जी मैं उंग आपो लोग चाहते हैं जिन्दबबद! झाल झाल तुम अभी दवाई खा लेना, बाद में दूद पीना भी मत भूलना, भारी चीज उठाने की कोई ज़रूत नहीं, समझें? और हाँ, बड़े भई आकर खाना बना लेंगे. हे मेरी मा, तुम कोई फॉरण टूर पे जा रहे हुई आठ गंटे की नौकरी करने के लिए, यू गए और यू आए. अरे भई, पहली बार बाप बनने वाला हूँ ना? तो इसमें तकलीफ तुम्हे होगी या मुझे? वो तो तुम्हे होगी, काश मैं तुम्हारी तकलीफ में हिसा ले सकता हूँ. चलो अब जाओ. क्या क्या सब कुछ लुटांके, भोकर दुखों की छोके बलाके. क्या क्या दर सब ना, देखा था पे ने, कहां को गए वो, वो लिशन को खादे. मधु बन प्यार का, आंगे ना बाहर का, खुशी उभरा. मधु आए! क्या सब कि वो! क्या सब के वो! dare और जया गय च्छव जय को क्या हुआ? टेक्सी? मुभारक हो, मा और बच्चा दोनों खत्रे से बाहर हैं, आप मिल सकते हैं भगवान का लाख लाख शुक्र, थैंक्यू जोक्सार, थैंक्यू भगवान ने सब ठीक करते हैं, अरे लेटी रहो, लेटी रहो, बहुत प्यारा मुन्ना है, किस पर गया है? तुम पर या बाप पर? आप कौन है? मैं, मैं धन्राज हूँ, तुम खर्चे वर्चे की फिकर मत करना, तुम्हे इस वक्त अपना और बच्चे का ख्याल लखना है, तुम कौन हो, कहा रहती है? मालूम नहीं अप जिए, आप जरब बाहर जाए ये, मुझे इनके कपड़े बदलने आँजी, जहां जिए ठीक तुम परेशां में तुम बाहर बैठा हूँ, जैसी काम कर लेंगे मैं तुम आजबाए आरामसे, आहिस्ता, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा आईस्ता, आह, रामसे अरभिया, इस्विए किरन का है, तु परिशान वात तु भाहू अमर तु जाकि किरन को लेकिया, मैं चल लेने दे, मैं होना या मैं वे सब समाल लोगा मैं उन्हें भी बुला के लाता हूँ, आप आपी का ख्याल लगे अच्छा जाए, ठीक है, आप एड़ा हिम्मत, आ हिम्मत एक्स्जूज में, डॉट सब प्लीज, डॉट सब यह वह डॉट बरे, हम लोग हैं, आप इनके नाम की पच्छी निकालकर फर्स फ्लोर में वान नुमबर एक्सुच चार में आईए, नर्स इनको वहाँ लेकर जाओ, आईए जाए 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 करण करण आई दॉक्सर लड़का है लडकी उदकी लड़का और बराबर रहों वैसे क्या हुआ है ऐ आप सुरी वह बच्छा मा का मज मा की पेट में हिह ने entwickelित हनु है लेकिन weka खत्रे से बहार उ nuclear मैंने उसे ब्रहशी का अंजक्शन दे दिया है उसको आप अराम की जरूरत है नहीं, डॉक्टर साब अगर ये शुदा को खोश आने के बाद पता चला कि उसकी कुछ सूने हो चुकी है तो ये बच्ची डॉक्टर साब ये बच्ची अगे कोई क्या कर सकता है डॉक्टर साब अभी ये जिस औरत को लाएं थे वो औरत वाड में इस परची के साथ अपने बच्चे को छोड़ कर चले गई मेरे बच्चे को किसी अनात अश्रम में बढ़ती करवा दीजिए, मैं जिन्दकी भर आपकी एक बदनसीब मा एक मा अपने मासूम बच्चे को अपने गोदी में खिलाने की बजाए एक अनात अश्रम में डाल देना चाहती है डॉक्टर साब, एक विंति करो इस मासूम को अनात अश्रम में डालने की बजाए अगर ये शुदा की गोद में डाल देंगे तो इस बच्चे को मां की गोट में चालेगी और मां को तुम बिलकुल ठीक कह रहे हो धनाज, तुम बिलकुल ठीक कह रहे हो शुक्रियोग साथ, शुक्रियोग अरा ने ने भाई, इसकी कोई ज़रूद नहीं है, आप इनके साथ जाहिए, जाहिए खिए, भाई होई जाया बिल थे जाहिए किरेन, आज आज दे कितना प्यारा मुन मैं, आज आज कि कितन कानीया जी ने जन मली में प्रकाण याज ने जन मली ओ लें कि काना जी ने जन मली में है कन गर लोंगी है तुमसे लाला है अम्मा तुमसे अरी एक दो शाला अजी साहो तुमसे पाच शरफिय अजी चाचा तुमसे है तो मन वर फे कनया जी ने जना मली ओरे ढोलक बाजे जम्मक जम्मक साचे लेगे हिलो रे कनया जी ने जना मली ओरे कनया जी ने जना मली ओरे कर दोत्रा जैसे परेंग। पूलों भरी अंगनाईरे जूले हमरा ललना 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 सजनी तेरे प्यार में कैसा शुब दिन दिखिलाया के खुश होके विधाता ने आचर में चांद खिलाया तारों भरी अंगनाईरे दूले हमरा ललना तारों भरी अंगनाईरे दूले हमरा ललना हम बरहते जब देखे मेरे चंदा का थुमक चलना तारों भरी अंगनाईरे दूले हमरा ललना तारों भरी अंगनाईरे दूले हमरा ललना हााााा! हााा! देखो कैसे चलता है जैसे जापानी गुड़्डा खाम चलूँगा इसकी वाहें वो जाओंगा जब मैं बुड़्डा अर देखो कैसे चलता है जैसे जापानी गुड़्डा खाम चलूँगा इसकी वाहें वो जाओंगा जब मैं बुड़्डा ये दोड़े कैसा फुटबॉल जैसा ये कुदे कैसा ही मैन जैसा खुशियों भरी लंग नाईरे खेले हमरा ललना खुशियों भरी लंग नाईरे खेले हमरा ललना बाहर से पड़के आएगा नाम करेगा ललना खुशियों भरी लंग नाईरे खेले हमरा ललना आईये आईये पैठे शर्माजी आप मेरा नाम कैसे जानती है हम जिस चीज को पसंद करते हैं उसके बारे में सब कुछ चान देते हैं लेकिन मैं कुछ समझा नहीं देव कीजी हमने आपको यहाँ इसलिए बुलाया है क्योंकि जिस कॉटन मिल के आप मैनेजर हैं उसे हम खरीदना चाहते हैं और यह काम सिर्फ आप ही करवा सकते हैं आपने मुझे इस काबिल समझा इसके लिए धन्यवाद तो फिर जल्दी से यह सौदा पका करवा दीचे आपको इनाम के तोर पर तोलाख रुपेय नकत और उस मिल के चनरल मैनेजर की पोस्ट में तो समझेया आपका यह काम हो गिया मैं आजी दीवान दीनानाजी से बात करता हूं उझे आग्या दीजिये देवकी जी नमस्ते नमस्ते बात तो तुम ठीक कह रहे हो शर्मा लेकिन इतनी बड़ी रकम देकर इस मिल को कौन खरीदेगा नहीं मैं जानता था दीवान साब के आपको यकिन नहीं आएगा लेकिन अगर मैं खरिदार ढून लू तो आप अपनी मजदुरों की भलाई के लिए इस मिल को बेच दोगे ना हाँ हाँ मुझे कोई इतराज नहीं लेकिन इस मिल को बेचने में तुम्हें इतनी दिल्चस भी क्यों है नहीं दीवान साब अपनी मिल के इमारत पुरानी हो चुकी है मशीने भी जवाब देने वाली है उसके उपर पैसा खर्चा करने के बजाए नए सीरे से काम शुरू किया जाए ऐसा मेरा ख्याल है आप मिल बेच रहे हैं? बेटी शर्माजी पहली बार अच्छा मशुरा लेकर आये है हम इस मिल को बंग करके नहीं मिल खोलेंगे मैं समझी, मैं कॉलेज जा रहे हूँ, बाई बाई सुप्रभाद देव की जी, सुप्रभाद आए शर्माजी बेचिए क्या खबर आए है? खबर, खुशकबरी बोलो, खुशकबरी सेट जी ने मिल के लिए आने वाली नई मशीनों का ओरडर कैंसल कर दिया मौ मांगी रकम भर दीचे का, मैं मिल के गेट पर अपना बोर्ड देखना चाहती हूँ वा, दीनानाग जी इस ओफर को ठुकरा ही नहीं सकते, आप निश्चिन्त रहिए समझ लीजिए कि मिल के गेट पर आपके नाम का बोर्ड लग चुका है, देव की टेक्स्टाइल्स मिल शर्मा जी, ये मिल मजदूरों की मा है और आप भी हमारी तरह इस मिल के नौकर हैं मैं इस मिल का नौकर हूँ या सेठ इसका फैसला तुम नहीं मिल के नए मालिक करेंगे समझे क्या बात है शर्मा जी? ये किरन बाबू पगार बढ़ाने के चक्कर में मजदूरों को भड़का रहे है हम सभी मजदूरों की तनखा बढ़ाने के लिए तयार हैं लेकिन किरन बाबू को इसी वक्त मिल की नौकरी से हटा दिया जाता है अगर किसी मजदूर को इस बात पर एतराज है तो वो अभी इसी वक्त लोट सकता है अदालत के दर्वाजे उनके लिए खोले है आप तो फैसला हो गया ना किरन बाबू कि मैं इस मिल में क्या हूं क्या चलो आप लोग जाईए काम पर जल्दी चलो और आप बाहर गईए वरना मुझे धक्के मारकर आपको बाहर निकलवाना पड़ेगा समझे किरन बाबू क्या आपको और ओो क्या आपको बाइए जाने वकारती है, हाँ? जाने बहुता भाज है, हुद बिये रहो है क्या लोग साथ? एक बुतल शरॉआब कॉनसी? कोई भी अभी लाया ये तुम क्या करेओ किरंद, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? हाँ, मेरा दिमाग बिलकुल ठीक है, इसलिए तुम्हे शराब पी रहाँ बड़े भाईया गंगरजल के इलवा किसी चीज को हाथ अपनी लगाते और तुम शराब पी रहे हो हाँ, हाँ, मैं शराब पी रहाँ गम के समुंदर में अगर इंसान दूप जाए, तो शराब के सारे तैर सकता है जमाना किता बदल गया है, कल, कल मैं क्या था, और आज, आज मैं क्या हो गया हूँ केरन, केरन अपने आपको संभालो केरन, प्लीज, संभालो अपने आपको किसमत ने मुझे इतनी उच्छाइश से भेका है, मेरी नौकरी चली गई तो क्या हुआ यार, तो क्या हुआ, एक गई, दूसरी मिल जाएगी अब ऐसा नहीं होगा, अब ऐसा नहीं होगा मुझे लगता है कि मैं पागल हो जाऊंगा केरन, अगर, अगर तुझे मुझसे दोड़ी सी भी हमदर्दी है, तो मुझे पीने से मत रोक मुझे पीने से मत रोक तू लरे, केरन, नहीं, मत रोक किरन, शर्मा जी मैंने सारी फालें देख ली है, जो मजदूर काम पर नहीं आना चाहते हैं, उन्हें निकाल दीजिए, और नहीं मजदूर रख लीजिए लेकिन मैडम मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि किरन जैसे मामूली मजदूर के लिए आप बिजनेस में घाटा क्यों खा रही है शर्मा जी, आप हमारे नौकर हैं और हम आपकी मालकिन, हमें किसी की सला लेनी के जरूर ने, आपसे जितना काम करने के लिए कहा जाए उतना ही कीजिए ओ, सॉरी मैडम, एक्स्रेमली सॉरी जा सकते हो, किरन मैं तुम्हें बर्बाद करतूगे, तरपा तरपा के मारूगे ताई लगों बड़ी भाईया इती रहो ये शोधा, किरन रात कितने बज़े आए वो आए होंगे, एक देड़ बज़े आए होंगे भाईया एक देड़ बज़े, तब तक तुम्हें भी जग रहा थ, तमने पूछा नहीं से इतने देर तक कहा था वो अले भाईया, क्यों पूछते हो बड़े भाईया वो कल रात को क्या हुआ कि मेरे एक दोस्त के आप पाटी थी मैं और किरन वहाँ चले गए, वहाँ से ज़रा देर से निकले तो घर पॉइंटे पॉइंटे और भी लेट हो गए, है ना किरन? हाँ भाईया, कल रात बहुत देर हो गई थी, चल दो लारे अच्छा भाईया, नमस्ते भावी सुनिये, टिफिन लेकर नहीं जाएंगे नहीं, टेंटीन में खालूंगा, बहुत देर हो गई यह ना किरन पहले तो गभी ऐसा नहीं करता था आज, ये काम हो चाना चाहिए अब फिकर मत कीजिए देव कीजी शाम डलते या आपका ये काम हो जाएगा ये रहा एडवांस, बाकी काम होने के बाद लेकिन काम आज रात कोई हो जाना चाहिए, समझे कौन हो तुम लोग? तुमारा बाप जाएभा अब जाएगा जाएभा जाएभा है काम वेज़ drive वेज़वा राच, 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 राच! मिलाईयी नजरे ता, मिलाईयी रखना मेरी दिल कुदु से लगाईयी रखना मिला ही नजरी ता मिलाए रखना मेरे दिल का दिल से लगा ही रखना बड़े भाईया, इंस्पेक्टर सहीबा वक्त पर नहीं आती तो महरबानी इंस्पेक्टर सहीबा, आपने मेरी चान बचा कर बहुत बड़ा इसान किया पर नम्हा का सपना अधूरा रह जाता आप कौन सब सपना अधूरा रह गया भाईया? तेरी शादी करवादी, अब यह मर की करना भाव की ओ हो बड़े भाईया, हम दोनों भाईयों ने मिलके तैक किया है कि अगर आपने कामधाम बंद नहीं किया, तो हम लोग मिलके आपको शादी करा देंगे यहाँ येस हलो, क्या मैं आशा से बात कर सकता हूँ आशा या आशा जी से हाँ, आशा जी से आशा जी इस वक्ड बहुत घहरी नीन में है, जवानी की नीन है न, वैसे तुम कौन बोल रहे हो जी मैब, अमर हूँ अमर अमर, तुमने कौन से ऐसा काम किया है जो तुम अमर हो गए क्या मैं जान सकता हूँ, आप कौन बोल रही है मैं आशा की अंटी बोल रही हूँ, नमस्ते अंटी जी, मैं तो आपको मौसी जी बोलूँगा हाँ क्या है मौसी जी, मैं आशा जी की जरीए आप इसे मिलना चाहरा था असल में क्या है क्यों मेरे कॉलेज में पढ़ती है और मेरे क्लासमेड भी है और उसकी उप डांग हरकतों यह वह यह से मुझे लगा कि मेरे आपसे मिलना बहुत जरूरी है, कहीं वह आपके अंसपास तो नहीं है और मौसी जी, आपसे एक और confidential बात कहनी थी, उसका आज कल romance बड़ी सोज शोर से चल रहा है और लड़के को आप भी जानती है, कितना घटिया और हमीना इंसान है वह क्या कह रहा है तो आप मुझे क्या करना, घटिया कमीना है तो वह है और दूसरी बात यह कहनी थी, कि जिससरे कपड़े पहन के वह कॉलेज में आती है, कितने घटिया, चीप और उपटांग, देखे वह ही तो शरम आती है अंटी जी मेरा मतला है मौसी जी और दूसरी बात यह कि उसके बाल ऐसा लगता है ऐसे ब्यूटी पार्लर से चली आ रही है अब ऐसे कपड़े और ऐसे बाल लेखे कोई छड़ेगा नहीं तो क्या आरती उतारेगा ओ फो मैं आशा हो आशा मेरे को मालू मैं तुम आशा बोल रही तुम आँटी जी नहीं बोल रहीkin इसी बात में तुम्हें एक बड़ा खुबसर समन ही कौन है बई? किसे बात कर रही हैं? ड़ि वह बात है वू मेरी सहली है ना फरीडा बहुत बाते करती है, हमेशा शेर और शायरी की बाते करती रहती है परीदा, ओ डैडी, खाना लग गया है, हाथ मुदो कर नीचे आज़ो, हाँ जी डैडी, नहाथ होकर आती हो चायर तुमने फॉर्ण को काट दिया, कितना रोमेंटिक मूड बना था, तो शेर सुनो ये उसका बाप है, आशा, जी डैडी, ये फरीदा शेरी के लावा और क्या क्या करता है फरीदा लड़की का नाम है डैडी, ओ, तो फिर ये फोन पे उल्टी सीदी बाते कौन कर रहा था देखो बेटी, मैं जानती हूँ आप क्या कहना चाहते हैं डैडी, मैं आपकी बेटी हूँ, दुनिया की उचनी से अच्छी तरह वाकिफ हूँ, लेकिन अमर बहुत ही नेक और शरीफ लड़का है डैडी ये अमर वही लड़का न, जो तुम्हारी क्लास में बढ़ता है और एक बर चमन से जी डैडी, अमर वही लड़का है अरे उससे किस दिन घर पे दो बलाओ, मैं उसके बारे में कुछ जानना चाहता हूँ, आगरी तेरी जिंदिगी और भवश्य का सवाल है आपको अमर के बारे में जो कुछ भी जानना है, मैं आपको बता देती हूँ, अच्छो, भखी गईगी ओ डाड़ी, यो सो गुडुड, हाँ तो भई शाय साब, क्या था हूँ शेर? अरे शेरो शेरी छोड़े ये बताओ, कल क्या गुजरी भई मेरी तो अच्छी गुजरी, मगर डाड़ी की आवाज सुनकर सिट्टी पिट्टी गुम हो गई जनाब की, चौक पड़े थे हुजूर चौक बादा, उस वक्त से अब तक बराबर चौक राओं, पताने डाड़ी ने तुम्हारे क्या सोचा है मेरे बारे में सोचा तो बहुत, मगर अच्छा सोचा, डाड़ी तुमसे मिलना चाहते है, क्यों, तुम्हारे डाड़ी मुझसे मिलना चाहते है, आशा क्या मेरी फोटोग्राफ से काम ने चलेगा, क्या शादी के फेरे भी फोटो की साथ लेने होंगे, इसका मतलब तुम्हारे पिताजी मान गए बात बन गई याहू सनम उन्निस के तुपी सके हम का है उस पे कि अह उस पर खाया मत अनम बीस के तुम उन्नी से कि हम, आओ खेले सलम सलम बीस के तुम उन्नी से कि हम, आओ खेले सलम सलम मुपा भी है, तनहाई भी, उस पे गयामत का आनम यहाद कि हम आओ भी हाद भी हाद, बीस पे खOT रहे अगाद का आनम झाल झाल मांगू अगर मैं तो क्या गलत भोशा तेरे रुखशार का पहले मिलन में तो प्यार का दस्तूर भी है ये जानम पहले मिलन में तो प्यार का दस्तूर भी है ये जानम बीस के तुम उन्नीस के हा आखे ले सलम सलम मुखा भी है तनहाई भी उस पे कयामत का आदम कि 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 वे बादय का or क मुखा उन्नीस Yes, yes, you are in my heart देखेगा कोई जो क्या हुआ दुनिया से चहदा पकार के हमको दिवाने है प्यार के हमको जमाने का प्याम देखेगा कोई तो क्या हुआ दुनिया से चहदा पकार के हमको दिवाने है प्यार के हमको जमाने का प्यावम आओ खेले सनम सनम उन्निश के तुम बीश के हम माव ये तुम बीश के प्याव माव प्याव माव लूआ है प्याव माव देखेगा क्या छ प्याव लूआ चैयाव प्याव लूआ है झाल झाल खो जाए कुछ देर के लिए हम एक दुझे को ठाम के धर्दे है दाए भी शाम भी कुछ राशनी भी है बत्तम खो जाए कुछ देर के लिए हम एक दुझे को ठाम के धर्दे है दाए भी शाम के कुछ राशनी भी है बत्तम आओ के ले सनम सनम उन्निश के तुम देश के हम मादी है तनाई भी उससे अपया मन का आल में अर्दे है देना प्यादिय कोंगर यह देना प्याद़ लिए है आँ अर्दे है वाती है अर्देम ए रिए बत्तम अर्दे रिए कर देना प्याद़ कर दो कि अ कर दो खूर खूर कर दो कर दो वाह वाह भाई साब वाह दारू आप पीन है और जटका मुझे लग रहा है कौन हो तुम मेरा नाम है उल्लू के पठे गाली क्यों देते हैं भाई साब भाग जाई यहां से वरना थोपड़ा तोड़ दूँगा आप किसी गली के दादा है क्या शट आप डर गया भाई डर गया मेरा बाप भी डर गया पलेश बदे भाईया, नमस्ते तो लाले, अच्छा वह तू आ गया, किरन कहा है कल साइदा से घर नहीं आया यशोधा परेशान है, कहां गया है वो बदे भाईया, बादिया कि किरन करदाट को दारू केर्दे पे पकड़ा गया है क्या? किसल दारू केर्दे पे? देवा सिंग, किरन को लेकर आओ किरन और शराब पीने लगा है, यह तुमें सपने भी नहीं सोच सकती थी सपने अकसर हकी कद से परे होते हैं, सावितरी बाया? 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 बागवान को साक्षिमान कर बता, मैंने ऐसी कौन सी गलती किये जो तुझे यह रास्ता अपनाना पड़ा? मैंने मा को वज़न दिया था, मुझे ऐसी कौन सी भूल हो गई है? यह तुझे शराब पीकर परबादी के रास्ते बचाना मुला बाया, बाया, आपकी कोई गलती नहीं है आप तो मेरे लिए भगवान से भी बढ़कर हैं गलती तो मेरी किस्मत की है मेरी, मेरी नौकरी छुट गई है बाया और मैं किरन, इतनी सी बात से हार गया तु तुन्हे अपने बड़े भाजया को इतना कमसोर सब्जाय क्या अरे पगले मैं मरा नहीं हूँ तुम दुनों भाजयों कि अपने जान पे सकता हूँ भाजया क्यों रगो, बना दे इसे दुला मुंडी मरोड के अइसा दुला बनाओ साले को तूटे वे हाथ पहर लेकर घोडी के बजा पालकी में जाएंगे अगर ये पालकी में जाएगा तो आशा जी किस में जाएंगी अरे इन्हें तो हम उठाके ले जाएंगे अच्छा बुड्डी मरोड के हेहे अपना अपना नाम और पता लिखकर जेबो में डाल लो ताकि महले वाले पहचान कर घर तो पहुचा दें अबे ओ साले बहुता करता है हाँ अपनी पर उड़ो साले के अपनी ऑाँ बहुता कर दो अपनी वाँ अड़ो अपनी शाश्वा अपनी अपनी तो अपनी पो तो हम पोग अपनी वाँ रूब हो बागो! क्या देख रही हो? सोच रही हो कि कहां बैठूँ? चीत हुचाता है तुम्हे अपनी पलकों में बैठा लूँ, मगर क्या करूँ, बहुत तारी हो! क्या? तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई जगा नहीं? तुम्हारे लिए इतनी सारे जगा है दिल में, लेकिन अपनी जगा भाबी के दिल में बना लेना ज़रा. अमर, तुमका बाग.. अरे, ये चोट कैसे लगी? किसको? हाँ, ये चोट हाँ, इस लड़की की वज़ा से लगी है. मेरे वज़ा से? ये जुट बोलता है, ये खुरी गुंडों से लड़ा था. जरा इनसे पूछे किसकी वज़ा से लड़ा था? किसकी वज़ा से? बताओ. इसकी वज़े से न, अकसर प्यार में ऐसा ही होता है. जब दो दिल मिलते हैं, दुनिया की सारी बाते भूल जाते हैं. भावी, तुम्हे क्या हो गया है? क्या हो गया है? हुआ मुझे नहीं, हुआ तुम्हे है. प्रेम रोग बच्चू, प्रेम रोग. तो तुम्हें पता चल गया है? जी हाँ. तो ये बताओ कि मेरी पसंद तुम्हें कैसे लगी? मुझे तुम्हारी पसंद बहुत पसंद आई। लेकिन अपनी पसंद का नाम तो बताए। आशा! मेरी बात ठीक है, बगर अपने भाईया और बड़े भाईया? भाबी, बड़े भाईया को तुम पता लेना, और छोटे भाईया को तुम आ अंदर करी लेता हूँ! आपने फीज नहीं भरी, कब भरोगे, जब तारीक निगल जाएगी, आप इतने अच्छे स्टुडेंट हो, एक्जाम में बैट नहीं पाओगे ये सर, भावी, भावी, हाँ अमर, भावी, एक दो सर्वेतो, किसलिए, दो महीने से कोलेश की फीस नहीं भरी है, मेरे पास पैसे नहीं है आमर, और तीन महीने से तो तुम्हारी भावीया की भी तनखा का कुछ पता नहीं, अरे, दो चार दिन में पैसे मिल जाएंगे, तो तेरी फीस दे देंगे, आरे आमर, त आप कहां से लाए तुम ऐसी की देख रहे हो गई तुम दोनों ने तुमसे कहा था कि मैं कामाम बंद कर दूँ सु मैंने दुकान बंद कर दी वो डिपॉजट की थोड़े से पैसे मिले थे सु में लिया ठीक किया न मैंने अब आप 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 सब्सक्राश कर वाए लेकिन इस देश्ट में डिवी हासिल करने चाहिः एक अच्छी नौकरी मिलना तो अच्छी नौकरी बिलना और डिवी मिलना तो बते हो गई यानि कि आप लोगों की दो पाटिटी हो गई, तो आप सब लोगों को दो पाटिए मिलेंगी, एक नौकरी के लिए और एक डिगरी के लिए Congratulations, Amar. Thank you. भाईया, मैं पास हो गया. आरे वो तो हो नहीं था, पास ही हुआ या तू? मैं पास में फस आया हूँ. शाबाज शामर, मा का आशिरवाद है तुम्हारे साथ, उनकी मुरादें सरूर पूरी होंगी. आओ ना, डादी, यह Amar है. आओ Amar, आओ, बैठो. Very congratulations, आशे ने बदाए कि तुम फरस्ट आये हो? Thank you, sir. अब क्या करने का इरादा है? फिलाल तो सर्विस करने का रादा है, लेकिन घरवालों का हाथ बटाना भी तो मेरा फर्ज है. खायला तो बहुत अच्छे हैं, नागर Amar, पहले अपनी जिन्दगी के बारे में सोचो. जी. घरवालों का हाथ तभी बटा सकोगे, जब अपने पेरों पर खड़ी हो जाओगे. अगर मैं तुम्हारे कोई मदद कर सकूँ, तो मुझे बताना, तकल्फ मत करना. अज़े तुम यां खड़ी की क्या कर रही हो? अमर, पहली बार घर आए, सुचावाए पहलाओ. आओ, अमर. जाओ. आपको मेरे कितनी खबर एलाके दी, मगर लगता है कि आप मेरा काम कभी नहीं करवाएंगे, और मेरे बाबा जी आशा की शादी उस उरू के पठ्थे के साथ करवा देंगे, बुड़ी बरोड के. नए नए चमन, जब तक हम जिन्दा है, वो बुड़ा अपनी बेटी की शादी तुमसे ही करेगा. अगर उसने कोई गडबड की तो हम आशा को उठा लेंगे. कैसा है? कोने बहा है? ऐसे है. कोने बही है मुंडी मरोड के है? है, पूलिस की हट डायरी में हमरा नाम सोने के अच्छरों में लिखा है. है? ना मैं हमरा राका और हम कहीं भी डाल देते हैं डाका. सर्मा जी हम सक उजारिश करें तो हम उस लोंडे को काट के खा जाएंगे तुमरी मुंडी मरोड के. सर्मा जी तो फिर कुछ कीजिये ना? चमान तु हमेशा की तरफ बुद्धू का बुद्धू ही रहा. अले दाव तब लगाया जाता है जब हार जीत की दावर शुरू हो जाती है. थोड़ा सबर कर सबर. किरन! किरन! दुलारे, ये लो, पहले गाजर का हलवा खाओ. क्यों? किरन का नौकरी मिल गई है क्या? नौकरी मिल गई? क्या मतलब? वो, वो. सच बताव दुलारे, तुम्हें मेरी कसम. भावी? तीन महिने से मैं देख रही हूँ. उनकी तनख्वा भी नहीं आई. तनख्वा कहां से आगी भावी? जब किरन की नौकरी ही चली गई. क्या? हाँ भावी, नहीं मालकिन ने किरन को नौकरी से निकाल दिया है. और उन्होंने मुझे बताया तक नहीं? क्या बताता भावी बेचारा? वो तु वैसे ही भग परेशान है. लेकिन इसमें किरन का कोई कसूर नहीं है. यह सब किया कराया उस मैनेजर शर्मा का है. भावी, आप मेरी एक बात मानो. तु जाकर नहीं मालकिन से मिलो. वो बहुत अच्छी है. हाँ, वो जरूर आपकी मदद करेगी. नमस्ते. नमस्ते. कौन हो तुम? क्या चाहती हो? आप ही मेरे घर को बर्बादी से बचा सकती हैं. यही बिंती लेकर, मैं आपके दर्वाजे तक आई हूँ. हम तुम्हारे घर को बर्बादी से बचा सकते हैं. वो कैसे? जिन मजदूरों को आपने निकाला है, उनमें मेरे पती भी. हमने तो सरक एक ही आदमी को निकाला है. बागी मजदूर तो अपने मर्जे से काम छोड़ कर गए हैं. जानती हूँ. मगर जिसे आपने निकाला है, वही मेरे पती है. उनका नाम किरन है. मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती. भगवान के लिए ऐसा अनर्थ मत कीजिए. तुम जा सकती हो. यकीन मानिए, आपको इनके खिलाफ आपके मैनेजर ने भड़काया है. वो तो इंसान के रूप में देवता है, देवता. आप किसी भी मजदूर से पूछ के देख लीजिए. दूसरों की मदद करना, तो वो अपने धरम समझते हैं. मगर आज उन्हें आपकी मदद की जरूरत है. मालखिन, आज तो घर की हालत ऐसी है, कि चूला भी दोवत नहीं जलता. उनके पास इतने पैसे नहीं, कि वो अपने जिगर के टुकड़े अपने बेटे का इलाज करवा सके. उनकी बेवसी मुझ से देखी नहीं जाती. तरती हूँ, कहीं, कहीं कुछ करना बैठे. मैं, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ. उन्हें नोक्री देकर मेरे सुहा को बचा लीजिए, मेरे सुहा को बचा लीजिए, मालके. सुहा करें लीजिए, मालके. मैं वचन देती हूँ बहुल. तुम सदा सुहा कन रहोगी। इसे जादे में कुछ नहीं कर सकती अरे बड़े भाहिया इस सब क्या है यह मैं क्या देख रहा हूँ बताओ तुम्हेरे कासम पर देख आमार मेरत करने कुछ और नहीं मैनद करने में कुछ शर्म घर के अलाग ठीप नहीं है किरन की नौकी छूट गई है और मुन्ने की तेवर ठीप नहीं इतना सब कुछ वार आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया तुझे बता कि परिश्चान करने से क्या फाइदा होता तेरे बढ़ने लेखने के दिने ए भगवान इसका बुखार तो बढ़ता ही जा रहा है घबराओ मत ये शुदा बड़े भई आते ही होंगे क्या कहा है डॉक्टर ने डॉक्टर इंजेक्शन तो दे गया है मगर दवाईयों के लिए क्लिनिक में बुलाया है तू यहां बैटे बैटे क्या कर रहा है यह दवा ले क्या न बड़े भाईया वो यह ले जा कुछ खाने को दिया यह से कि नहीं शर्मा जी आप किरिन का बच्चा उठा कर हम तक पहुचा सकते हैं आप कहे दे तो बच्चे के साथ साथ पूरे घरवालों को ऊपर तक पहुचा सकता हूँ हमें सिर्फ बच्चा चाहिए यह रहे पच्चास हजार रुपे तेर लाख काम हो जाने के बाद ठीक है लेकिन मैडम क्या मैं पूछ सकता हूँ कि उस बच्चे में आपकी क्या दिल्चस्पी है आप सिर्फ अपने काम से मतलब रखिये ठीक है ठीक है मैडम ठीक है यह है पूरे बीस हजार रुपे एडवांस काम बोलो जो काम मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ वो बहुत मुश्किल है मुश्किल ना मैं हमरा राका हम कहीं भी डाल देता डाका किरन बाबु एक बात तो मानने ही पड़ेगी आप भायों में वाके में बहुत प्यार है वन्हा किसी और के बच्चे के लिए इतना था किसी और के बच्चे के लिए मैं मैं कुछ समझाने डॉक्टर साहब असल में वो बच्चा है तुम्हारा नहीं है क्या यह यह आप क्या किरें डॉक्टर साहब हाँ उस राद तुम्हारे बड़े भहिया एक गरववती औरत को लेकर यहां आये थे यह बच्चा उसी औरत का है और तुम्हारी वाइफ ने एक मरे हुई बच्चे को चन्न दिया कोश में आने के बाद उसे कोई सद्वा ना पहुंचे इसलिए तुम्हारे बड़े भहिया ने उस औरत का बच्चा तुम्हारी वाइफ की कोद में डाल दिया आप बता सकते हैं कि वो औरत कौन थी भाई उसे तुम्हारे भहिया लाय थी यहां इसलिए पूछन रिष्ठी लें ये कौन थी वो कोई तु रिष्ठा होगा वर्ना इतनी हमदादी जता ने जोओं थी हमदादी जताने की क्या ज़रूरत थी उसे तुम्हारे भहिया लाय थी यहां उसे पूछन रिष्चा होगा वरना इतनी हमदादी जताने क्या दुरूओ थी? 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 असल में वो बच्चा तुमारा नहीं है असल में वो बच्चा, तुम्हारा नहीं है। तुम्हारा नहीं है। कि लाप फुम्हारा नहीं है। कि राने तुम्हारा नहीं है। तु आज फिर शराप पी किया है। हाँ क्या हो गया तुझको तेरा बेटा घर में बीमार पढ़ा तु शराप पी किया है। ये मेरा बेटा नहीं है ये क्या कह रहें आप हाँ ये शोदा ये हमारा बेटा नहीं है पूछो इनसे ये किस की नजाई जोनात है किरन, होश में आ आज तक भी होश था मगर आज होश में आ गया हूँ जिसकी मैं भगवान की तरह पूजा करता था आज पता चला कि वो भगवान नहीं शैतान है तुम मारो, मारो अरे मारते क्यों नहीं अरे तुम क्या मारोगे मैं तुम्हें धक्ये मार मार के इसकर से बाहर निकाल दूगा तुमने अपनी हवस पूरी करने के लिए ना जाने किस औरत के साथ ना जाए संबंद रखे और उसका पाप उसका पाप बेरी बीवी की जोली में डाल दिया बताओ कौन थी वो औरत जिसे उस रात तुम हस्पता लेकर गए थे क्या रिष्टा है तुमारा उस औरत के साथ बोलो अरे बोलते क्यों नहीं अरे तुम क्या बोलोगे तुम तो जूटे हो पापी हो मक्कार हो अगर तुम सच्चे होते तो इतना सुनने के बाद यहां एप पल भी नहीं रुपते कहीं जाकर डूप बोलते जाता हूए तुम शान तो जा भाई जाता हूए माँ लगता है मुझसे कुई भूलोगे माँ तेरे स्वार जैसे घर को नजर लग गए मुझे माफ कर देना माँ मुझे माफ कर देना बड़े भाईया बड़े भाईया रुख जाहिए जाने दो जाने दो अभी यह सब क्या है और बड़े भाईया का है क्रिन भाईया क्रिन भाईया क्रिन भाईया अपनों ने ऐजी ढोकर लगाई तब रह गया है मीठी में मिलके मधुबन प्यार का अंगना बाहार का खुशियो भरा स्वार्ग जैसा है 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 कि दरने की कोई बात नहीं मेडम थोड़ी दिर में होश आ जाएगा फिर भी अगर कोई ऐसी ऐसी बात हो तो मुझे टेलिफॉन कर दीजेगा अच्छा तो मैं चलता हूँ तैंक यू डॉक्टर साब लेते रहिए आपने मुझे पहचाना नहीं मैं वही अभागन लड़की हूँ जिसे आप एक रात हस्पतार ले गए थे वहाँ तुमने एक बच्चे को जनन दिया था उस बच्चे को छोड़कर चले गई थी क्यों छोड़कर चले गई थी क्या कर थी बहुत मश्पूर थी मैं जाए जुलाद को लेकर कहां कहां भटकती मैं इसलिए मैंने आपने थे करने की कोशिश की आपने मुझे क्यों बचाया मैं मनना चाहती हूँ लेकिन तुम क्यों मनना चाहती हूँ बेटी क्या बताओ बाबा मैं लेक आदमी से त्यार किया था पर चुब उसके पच्चे के मां पर ले और वो आदमी उसे दूसरी शादे कर ले अजया अजया गय्या एसे मकार और बुजदल अदली से बदला लेने क्लिए तुम्हे जिन्दा रहना होगा क्योंके मेरी भी एक बेटी थी उसकी कहानी और तुम्हारी कहानी बिलकुल मिलती जुलती है। उसने आत्मा हत्या कर ली। लेकिन मैं तुम्हें मनने नहीं दूगा। अपनी सारी दॉलत तुम्हारे नाम कर दूगा। लेकिन तुम्हें उस आदमी से बदला लेना होगा। बदला लेना होगा बदला लेना होगा और इस तरह मैं बच गई लाखों की दौलत की माल किन बन गई मगर मेरे तिल में बदले की बावना पाग की तरह दहएक ने लगी तुम नो उस आदमे से बदला ले लिया ले रही हूँ मैं उसे तरपात तरपात के मारूगी कौन है वो आदमे उसका नाम किरन है किरन किरन दीवान तीननाची के अंतनों के नहीं करता था आप उसे कैसे चानते हैं उसका कोई दोश ने है तुम्हारा गुहेंगार में हूँ आप? हाँ मैंने ही उसे शादी के लिए मजबूर किया था आप ने? हाँ भगवान के लिला भी निराले इस बच्चे को तुम अनात बना कर वहाँ छोड़ाएं थी आज वही बच्चा अपने बाप के हाँ पर लाए मेरा बच्चा? मेरा बच्चा जिन्द है? हाँ किरन मेरा चोटा भाई उस रात उसकी पत्मी यशोधा ने एक मरे हुए बच्चे को जनम दिया था हूश में आने के बाद उसे सदमा न पहुंचे मैंने डॉक्टर से विंद्धी करके तुम्हारे बच्चे को यशोधा की कुछ में डालते है तो फिर चलिए कई कुछ अनर्थ होने से पहले किरन के घप चलिए नहीं किरन को मुझ पर शक है क्यों बच्चा मेरा है मेरी नाचा है सावलाद है इनके लिए मैंने अपनी खुशियां अपना सब कुछ बड़े भया आप पर लगा ये दाग मैं धौँगी किरन के घप से मैं दूर करूँगी आप से एकी बिंती है आप यहीं रहे मैं आप यहीं मुना? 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 मुना सुनिए कोई हमारे मुन्ने को उठाकर लेगे है कौन लेगे हमारे मुन्ने को उठाकर? कौन लेगे हमारे मुन्ने को उठाकर? मुझे नहीं मालूम और मालूम करना भी नहीं चाता अगर आप मालूम करना नहीं चाते तो मैं मालूम करके आता हूँ देखिये, ऐसे गठोर मत बनिये, बच्चा मा के बगर नहीं रह सकता वो हमारा बच्चा नहीं है, ना जाने किस बच्चलन औरत का पाप है वो वो बच्चलन औरत? नहीं देवकी जी तुम? शुक्रे है, आपने मुझे पैस्चान दो लिया तो मुन्ना, मुन्ना मेरा बीटा है? यह, यह मुझसे क्या हो गया देवकी? देवकी, भगवान जानता है, मेरी मजबूरियों ने मुझे तुम्हे मूँ दिखाने के लाइक नहीं छोड़ा मुझरिम हूँ जो चाही सजा तेलो, जानती हो, जब मैं तुम्हे गाउच कर आया तो जानती हूँ, बड़े भाया ने मुझे सब कुछ बता दिया है उस रात मुन्ने को हस्पतान में अनात्राशुम के लिए छोड़कर, मैं आत्म हत्या करने के लिए चली गई थी मगर भागवान में मेरी खिसमित में और दुख लिए थे, इसलिए मैं मर भी न सकी बस देवकी बस, मुझे माफ कर दो, हमारे मुन्ने को कोई बदमाश उठा कर ले गया है, मैं मुन्ना और भाया को लेनी जा रहा हूँ ठेरो, कहीं जाने के ज़रूद नहीं है, तुम्हारे बड़े भाया मेरे घर में है, और मुन्ना भी वहीं आता होगा देवकी, मैं तुम्हारे साथ चलूँगा नहीं किरन, इस वक्त मुनासिप नहीं है, बात पे घुपर सकते हैं आप सोच क्या रहे है, मुन्ने को लेने नहीं जाएंगे हलो हाँ मैं शर्मा बोल रहा हूँ देवकी जी काम हो गया? शर्मा जिस काम में एक हाट डालता है, वो पूरा हो जाता है इस काम में तो मैंने दोनों हाट डाले थे काम सोला अने हो गया है तो कहां है वो बच्चा? उसे जल्दी हन ले आओ हाँ हाँ, खिलाउना , खिलाउना, शीशे का खिलाउना इस वर्ट वो खिलावना मेरे हाथ में है और मैं एक बिल्डिंग के बीसुए माले पर हूँ कुछ समझी? देखो शर्मा, बचास हजार रुपय मैं तुम्हें दे चुकी हूँ बागी की डेड़ लाख रुपय तुम यहां के ले जाओ बच्चे का मुझ तक पहुचना बहुत जरूरी है जानता हूँ, जानता हूँ एक बच्चे का अपने असली मा तक पहुचना बहुत जरूरी है पचास हजार रुपया बच्चे को उठाने का और देड़ लाक रुपिया उस बच्चे को तुम तक पहुंचाने का था लेकिन ये उस वक्त तक थे जब तक ये बच्चा किरन का था अब ये बच्चा एक करोड़ पति आवरत देव की जी का है शीशे का खिलवना अब हीरे का बन चुका है सुनो अज शाम ठिक चार बजे एक ग्रिप केस में 20 लाक रुपिया डाल कर पुलीस की मदद मांगने की कोशिश मत करना वरना तुमारे जिगर के टुकडे के टुकडे टुकडे कर दूँगा नहीं शर्मा भगवान के लिए ऐसे मत का रहा जो तुम कहते हो वही करूँगे मैं अब क्यों ले आउंगे जितने पैसे तुम्ही चाहिए सब मिल जाएंगे बट बट हुआ जाएंगे देवकी जी, मैं यहाँ हूँ मेरे बच्चा कहाँ है? पहले वो नोटों से भरा हुआ बैग मेरे हवाले करो रामी मेरे बच्चा? बच्चा इनी जोपड़ों में से एक जोपड़े में है अगर जरा भी चला की दिखाने की कोशिश की और बैग नहीं दिया तो सब जोपड़े एक के बाद एक उड़ा दिये जाएंगे नहीं नहीं राका बच्चे को बाहर भेजो नमस्ते मेडम जी लेकिन मेरा बच्चा उबैग हमरा हवाले कर दो बच्चा खुद बखुद ही बाहर आ जाएगा ए ये क्या बत्तमीजी है ये बत्तमीजी नहीं है हुजूर ना में हमरा राका और हम कहीं भी डाल देते हैं डाका आज तुम्रा नंबर है उपिस्ताल खाली है परिस्मा छे गोली है हमने काना नाम है हमरा राका कुबाय की तर लाओ जल्दी से नहीं तो खुपड़िया में छे होल बना देंगे कासबा राका कहीं भी डाल दो डाका तो हमरा नाम है चमन मुंडी मरोड के चल बैग यहां दे दे यह जल नहीं तो गोली मार देंगे चल राका जिस तरह तुम्हें शर्माजी की पिस्टोल खाली कर दी थी मुंडी मरोड के उसी तरह मैंने भी तुम्हारी पिस्टोल खाली कर दी मुंडी मरोड के हराम जादे गोलिया नहीं है ला देख ला जल्दी ला अरे ना मैं हमरा राका और डालेगा हम पर ये भूदिया डाका लगता है खाड़ी यू दिहां श्रू हो गया पहले तब तुझे पीटेंगे बबुआ ब혁़द plupart दो दो पालेगा है दो हुणाददो आड़ चाहा पालेगा तुझे पालेगा है ।वदादद पbnab झाल झाल वखाना वाहता है! चylanूजी! चैपिटियो! कि रीवीप मुच přेज्ट太凜ूग अवारा! मुझ ! बशना मुझू बाता मुझू हाण! Ö РА contribution सुझrist पत्टा झाल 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 यहां से हिलने की कोई भी कोशिश मत करना वरना दाद खराब तो तंदुरुस्ती खराब और गोली चली तो सब की जिन्दगी खराब झाल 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 बाताて हुवष भाइट धूराऊछा भी औहाईद हKayष बाता मा, मा, बचाई बचाई, मा, बचाई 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 讲, बुदे! Nuna! मुझे मेरी माद कि बजदे! Nuna! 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 पेसि कि अखल खडन ऐख़रTurnे परे मेर कजने जरे झारे New sex comedy कर फसक प्योने जार番क मलती पक्रियू म casually बना là जह जंगर है २ॉ देल खेते हindo है कि युझ मुझने खार वार्सन छो है ह मुड एर ए yolा उरियू इस्पेक्टर साब, वो रहा, गर्फटार कर लिजिए इस्पेक्टर छोड़ दो, एक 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 बुटी बरोल के आता हूँ शड़ाइब, तेरी मुटी दे में जेल में चल कर मरोल हुआ शड़ाइब, बेबी, नहां में हमरा राका शड़ाइब, अब हम जेल में ही जाकर डालेंगे डाका ले जाओ इसको, कौन सी जेल है भाई सब, देवकी, जेवकी जी इसे जन्दी चैस बता ले चलो भाई, नहीं बड़े भाईया, अब मुझे कहीं नहीं जाना है किरेट, मुझे माहफ कर दो मेने तुमारे सुएक जी सिकर को, कर बाह ख़नकी रगदिया, नहीं देवकी बड़े भाईया ने मुझे सब कुछ पता दिया, तूछ तुमारा नहीं, नहीं तक दिरका था मुन्ना, मैं तो तेरी माँ के हाले कि लाएं की नहीं हुरे ये शोदा बहन, मुझे बचन दो इसे तो उसी तरह पालोगी, उतना ही प्यार दोगी चितना ये शोदा माने अपने पेटे को दिया था मैंने अपनी सारी दौलत इसकी नाम कर दिया तुम और तुम्हारा सुख्षे सगर सदा के लिए सलामत रहे देवकी जी देवकी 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 दूक उसीThis दोदावकी और दारे की ईया एकतू देवकी जाप्की मध्यू बन प्यार का अंगिनवार का खुशियों भरा स्वार्ग जैसा घर मध्यू बन प्यार का अंगिनवार का खुशियों भरा स्वार्ग जैसा घर स्वार्ग जैसे भर रागिए करा दो ओख सकते हैं